जय जय शनिदेव मकर राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपका एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों बात करेंगे 19 मई रविवार का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। यह राशिफल आपके चंद्र राशि पर आधारित है, इसे आप अपने नाम राशि के आधार पर भी देख सकते हैं। इस राशिफल को बनाते समय ग्रह नक्षत्रों के साथ साथ पंचांग की गणना की जाती है। आज के राशिफल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, आपका लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, आपका वैवाहिक जीवन, आपका प्रेम जीवन और सेहत आज दिन भर किस प्रकार से रहने वाली है, शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्यफल तय होता है। इस राशिफल को देखकर आप अपनी योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। दैनिक राशिफल ग्रह नक्षत्र की चाल के आधार पर आपको यह बताएगा कि आज का दिन आपके सितारे आपके लिए अनुकूल है या नहीं, आज आपको किन मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा या फिर किस तरह के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त होंगे। दैनिक राशिफल को जानकर आप दोनों ही परिस्थितियों के लिए हमेशा सतर्क और सावधान रहेंगे। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जान लेते हैं। रविवार 19 मई 2024, वैशाख शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त सात बजकर सात मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कन्या राशि में ही गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि कन्या होगी। अगर बात करें मुहूर्तों की तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के पाँच मिनट से सुबह चार बज के सैंतालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के पचास मिनट से बारह बज के पैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के चौंतीस मिनट से शाम तीन बज के उनतीस मिनट तक। आज अमृत काल का समय रहेगा आठ बज के तैंतीस मिनट रात से लेकर रात दस बज के बीस मिनट तक। साथ ही आज अमृत सिद्धि योग बना हुआ है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट सुबह से लेकर बीस मई को तीन बज के सोलह मिनट सुबह तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना है पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट सुबह से बीस मई को तीन बज के सोलह मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। आज का राहु काल का समय रहेगा पाँच बज के पच्चीस मिनट शाम से लेकर रात सात बजकर सात मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी अच्छे और शुभ कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। मकर राशि के दोस्तों, छात्रों, कलाकारों और खिलाड़ियों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा और अनुकूल रहने वाला है। पिता और सरकार से लाभ होता हुआ दिख रहा है। मनोबल भी आज आपका काफ़ी मजबूत रहेगा, इसलिए कार्य की सफलता में कोई बाधा नहीं आएगी। फिर भी यदि संभव हो तो पाचन तंत्र खराब होने के कारण बाहर के खाने से परहेज किए आज करें। पढ़ाई लिखाई में आपकी रुचि बढ़ेगी। पैसों से जुड़ी व्यवस्थित कार्यक्रम आयोजित करने में आप सफल रहेंगे। पढ़ाई में थोड़ी सी रुकावट भी देखने को मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहेगा। सरकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए आज का दिन शुभ है। लेक्चरर के लिए किसी कॉलेज से नौकरी का ऑफर आ सकता है, जिससे आपकी परीक्षा की तैयारी बेहतर होगी। इस राशि के लोग जो इलेक्ट्रॉनिक विभाग से जुड़े हुए हैं, आज उनके प्रमोशन के योग बन रहे हैं। साथ ही आज उनके वेतन में वृद्धि होने की भी संभावना बन रही है। आज अचानक कोई करीबी आपके घर आ सकता है, जिससे घर का माहौल बेहतर रहेगा। माँ दुर्गा को दो इलायची चढ़ाने से आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा के लिए बनी रहेगी।
मकर राशि के दोस्तों, प्रकृति ने आपको आत्मविश्वास और तेज दिमाग का आशीर्वाद दिया है, इसलिए इनका भरपूर उपयोग करें। आज आप अच्छा अच्छा पैसा कमाएंगे, लेकिन खर्च में वृद्धि आपके लिए बचत करना और भी ज़्यादा कठिन बना देगी। यदि आप परिवार के सदस्यों के साथ समय नहीं बिताएंगे तो आप घर पर समस्याओं की उम्मीद कर सकते हैं। आज प्रेम में कुछ कमी हो सकती है। ऑफिस में स्नेह का माहौल देखने को मिलेगा। छिपे हुए शत्रु आपके बारे में गलत अफवाहें फैलाने के लिए थोड़े से जल्दबाज नजर आएंगे। साथ ही आज खर्च की राशि आमदनी से अधिक रह सकती है। आप जो भी काम कर रहे हैं उसे सकारात्मक सकारात्मकता के साथ करें। इस राशि के लोग जो इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना चाहते हैं आज आप खरीद सकते हैं। छूट मिलने की पूरी संभावना बन रही है। साथ ही जीवन साथी के साथ बातचीत में थोड़ी नरमी बनाए रखें, नहीं तो रिश्तों में कुछ दरार भी देखने को मिल सकती है। मकर राशि के दोस्तों, आज आराम करना आपके लिए बहुत ज़रूरी साबित होगा, क्योंकि हाल के दिनों में आप काफ़ी मानसिक दबाव से गुजर चुके हैं। नई गतिविधियों और मनोरंजन आपको थोड़ा सा आराम करने में मदद करेंगे। आप अपने आप को रोमांचक और नई नई और अच्छी परिस्थितियों में पाएंगे, जो आपको वित्तीय लाभ भी दिलाने का कार्य करेगी। आज आपकी बौद्धिक क्षमता आपको अपनी कमियों से लड़ने में काफ़ी मदद करेगी। आज के दिन की शुरुआत तन और मन की ताजगी के अनुभव से होगी। दोस्तों और परिवार के साथ घर पर या कहीं बाहर आपको अपना मनपसंद खाना खाने का मौका मिल सकता है। आज आपके अधिकारियों का अच्छा मूड पूरे ऑफिस का माहौल बेहतर बनाकर रखेगा। आज आप खुद को ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे। इस ऊर्जा से आज आप घर के कामों में परिवार के सदस्यों का पूरा साथ देंगे, जिससे पारिवारिक संबंधों में और भी ज़्यादा मधुरता रहेगी। आज आपको नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, जिसकी वजह से आज आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। जीवन साथी से सलाह लेंगे तो आपको और भी ज़्यादा फायदा मिलने की उम्मीद है। साथ ही भागीदार वाले व्यवसाय और अच्छी योजनाओं में निवेश ना करें। दोस्तों के साथ शाम काफ़ी मज़ेदार और हंसी से भरपूर रहेगी। आज आपके प्रीतम का मूड थोड़ा सा उखड़ सकता है, इसलिए अपने तेज़ तर्रार रवैये पर थोड़ा संयम जरूर बरतें, नहीं तो अच्छी खासी दोस्ती भी टूट सकती है। आज का दिन आप काल्पनिक दुनिया में भी बिताएंगे। रचनात्मक शक्ति को भी उचित दिशा मिलेगी। परिवार और दोस्तों के साथ खाने पीने की व्यवस्था होगी। दैनिक कार्य भी आत्मविश्वास और एकाग्र मन से पूरे हो सकेंगे। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है। संतान के लिए समय अनुकूल बना हुआ है। पिता से लाभ होगा और मित्रों का भी पूरा सहयोग मिलेगा। रिश्तों में मधुरता आएगी। एक दूसरे के साथ खूबसूरत पल बिताने के अवसर भी मिलेंगे। मकर राशि के दोस्तों, आज आपको ऑफिस में ऑफिस के काम के चलते विदेश यात्रा भी करनी पड़ सकती है। यात्रा आपके लिए फायदेमंद रहेगी। साथ ही नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनि।